तो उसकी अच्छी हालत भी मुसलियों से मुक्तजियों से देखी नहीं जाती है, ऐसा एक उरुभर मस्जित में होता है ये पैगाम चलाने की जरूरत है कि जिस मस्जित में एमाम को तनफाद कम दी जाती है उस मस्जित में तामीर के नाम पर चंदा नहीं देना चाहिए मेरी बास से अभी आपको एकिलाफ होगा ये दरो दीवाद पर जो आपने टाइम लगाए में इसकी जरूरत नहीं थी ये आनामात एक कयामत में से है अल्ला के रसूल सल्ण लाह आले ही वसल्लम ने इससे मना किया है हम मस्जितों की तामीर पर लागों रुपिया खर्चा करते हैं लेकिन इमाम को अच्छी तर्फा देने की हमें तव्पित नहीं होती तर्फा देने के लिए अगर बढ़ाने की बास आए तो तर्फियों में इस्तिनाफ हो जाता है उन्हें तोगे का समझाता कहां से लाएंगे कहां से लाएंगे तुम क्या अपने घर से दे रहे अपनी जेब से दे रहे जो खुदा दे रहा है तुम दो वो खुदा देगा तो हम लोगों को एमाम के तालुक से अपनी सोच बदलना चाहिए अपना रवईया बदलना चाहिए इहतिराम की नजर से देखें इज़त का सुलूग करें और खामोश खिद्मत करें इस बात की कोशिश करें कि एमाम को अच्छी तरफा मिले ये कोई फकीर नहीं है कि आपके दर्वाजे पर भीक मांगने के लिए आएगा ये सफेद पोश शक्स है जो अपनी इज़त ठाफ करके आपकी मस्जिद में खिद्मत कर रहा है पांच वक्त तक आप तक्भीर तह्रीमा के साथ नमाज कोर कर परिडी सब्सक्राव में देखो तो आपको अंदाजा होगा कितना मुश्किल काम है और इमाम सर्वी हो अध़े हो बारिश हो भानात अच्छे हो फिराब हो वो भीमार हो तंदरुस्त हो खुशे के मौके में हो गमी के मौके में हो नमाज का वक्त होता है सब कुछ छोड़ चाला करके उसे आना पड़ता है और अगर इमाम कभी ताकीर से आया